नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है सभी अच्छे होंगे। स्वागत है आप लोगों का आज की हमारी इस पॉलिटी की क्लास में। आज का जो हमारा टॉपिक है, हम मौलिक कर्तव्य तक पढ़ चुके थे। आज का हमारा जो अगला टॉपिक है वो है हमारा संघ की कार्यपालिका आज से शुरू होने वाली है और जिसमें आज हम टॉपिक पढ़ेंगे राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के बारे में शायद इससे पहले आपने क्वेश्चन पढ़े नहीं होंगे, एग्जाम में चाहे आपने देखे हो, लेकिन ऐसे क्वेश्चन और इतनी आसान भाषा में आपने राष्ट्रपति के बारे में कभी नहीं पढ़ा होगा और ऐसा कंटेंट कभी नहीं पढ़ा होगा। मैंने बताया आपको कि आप हो सकता है आपने एग्जाम में क्वेश्चन देखे होंगे, लेकिन वैसे किसी किताब या किसी नोट से नहीं पढ़े होंगे। देखो देखो भाई, राष्ट्रपति सबसे पहले देखते हैं संघ की कार्यपालिका के बारे में। देखो क्वेश्चन पूछा गया है एनटीपीसी में कि संघ की कार्यपालिका को संविधान के किस अनुच्छेद में रखा, किस भाग में रखा गया है, किस अनुच्छेद में रखा गया है, ठीक है। देखो संघ की जो कार्यपालिका है इसे भाग पांच के तहत रखा गया है। देखो संघ की जो कार्यपालिका है उसके तीन अंग होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक होता है राष्ट्रपति, जो कि कार्यपालिका का क्या होता है भाई, मुखिया होता है। दूसरा होता है उपराष्ट्रपति और तीसरी होती है मंत्रिपरिषद। मंत्रिपरिषद का जो प्रमुख होता है वो पीएम होता है। प्रमुख कौन होता है? पीएम होता है। और इसका जो अध्यक्ष होता है वो भी कौन होता है? वो भी कौन होता है? पीएम होता है। कौन होता है? पीएम होता है, ठीक है जी। पीएम क्या करता है? इसका जो प्रमुख होता है पीएम होता है और इसका अध्यक्ष भी पीएम होता है। पीएम क्या करता है? पीएम का काम होता है जो संघ की कार्यपालिका को, पीएम क्या है? मंत्रिपरिषद का प्रमुख है। जो संघ की कार्यपालिका का जो मुखिया है उसे यानी राष्ट्रपति को सहायता प्रदान करता है और सलाह देने सलाह देता है। सहायता और सलाह देता है कौन? मंत्रिपरिषद का कौन? मंत्रिपरिषद का जो प्रमुख होता है, मंत्रिपरिषद का प्रमुख जो है संघ की मुखिया को सलाह और सहायता देता है, ठीक है भाई। देखो व्यवस्था, देखो दो प्रकार की व्यवस्था होती है। कार्यपालिका की व्यवस्था दो प्रकार की होती है, एक होती है संसदीय और एक होती है राष्ट्रपति शासन व्यवस्था। भारत में संसदीय है, इसमें क्या है? संसदीय में कार्यपालिका नीतियों के लिए विधायिका के प्रति क्या होती है? उत्तरदायी होती है। विधायिका के लिए उत्तरदायी होती है कौन? कार्यपालिका, ठीक है। वहीं राष्ट्रपति शासन व्यवस्था में क्या होता है? कार्यपालिका नीतियों एवं कार्यों हेतु विधायिका के प्रति उत्तरदायी नहीं होती है और कार्यपालिका संवैधानिक रूप से वैध विधायिका से स्वतंत्र होती है। कार्यपालिका जो है विधायिका से स्वतंत्र होती है, लेकिन यहाँ पर क्या है? विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है, ठीक है भाई। ये इसमें अंतर है दोनों में, ठीक है जी। देखो आज देख रहे हैं इनमें जो संघ की कार्यपालिका है उसमें प्रथम प्रमुख अंग देखते हैं कौन? राष्ट्रपति। उसके बाद हम उपराष्ट्रपति को देखेंगे, उसके बाद हम मंत्री परिषद को देखेंगे। देखेंगे राष्ट्रपति, राष्ट्रपति को मैंने बताया अभी भाग पांच में अनुच्छेद बावन से लेकर अठहत्तर तक इनका वर्णन है। जो राष्ट्रपति प्रतीक होता है राष्ट्र की एकता का, राष्ट्रीय अखंडता का और सुदृढ़ता का, इन तीनों का प्रतीक होता है। यह चीज पूछी गई है आपके आर ओ ए आर ओ में, ठीक है जी। ये जो है भारत का या देश का पहला नागरिक होता है और राज्य, राज्य का प्रमुख होता है, राज्य का भाई प्रमुख होता है।
आगे देखो, निर्वाचन देखते हैं, इसका निर्वाचन किस प्रकार से होता है, इसके निर्वाचन में कौन कौन शामिल होता है? संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, मतलब राज्यसभा प्लस के लोकसभा, इसके जो निर्वाचित सदस्य है प्लस के राज्य विधायकों के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभाओं के प्लस के मतलब एमएलए, एमएलए, ठीक है जी, एमएलए, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेशों, दिल्ली पुदुचेरी विधानसभा का निर्वाचित सदस्य मतलब यूटी के, यूटी के एमएलए, यूटी के एमएलए, और क्या होता है, ये इसमें शामिल होते हैं। ये क्या भाई, इसमें क्या होते हैं, ये शामिल होते हैं, ये क्या है, शामिल होते हैं। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन शामिल नहीं होता, कौन शामिल नहीं होता है, जिन्हें राष्ट्रपति मनोनीत करता है, मनोनीत सदस्य संसद और विधानसभा में जितने भी मनोनीत होते हैं, ठीक है, राष्ट्रपति नहीं और भी कोई मनोनीत करता है, जैसे राज्यपाल मनोनीत करता है, ठीक है, वो कोई भी शामिल इसमें नहीं होता है। देखो विधान राज्य विधान राज्य परिषद, विधान राज्य परिषद के सदस्य वो भी इसमें क्या है, शामिल नहीं होते हैं। देखो मनोनयन से संबंधित हम आगे देखेंगे कि कौन कौन मनोनीत होता है, ठीक है, इससे भी देखो मत मूल्य की बात करते हैं। मत मूल्य देखो, मत मूल्य देखो, एमएलए का मत मूल्य जो है, एमएलए का मत मूल्य होता है एमपी के बराबर, और लोकसभा का मत मूल्य होता है राज्यसभा के बराबर। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है मत मूल्य से संबंधित। देखो मत मूल्य कैसे निकाला जाता है, प्रत्येक राज्य में मत मूल्य जो है अलग अलग होता है। यूपी का मत मूल्य अलग है, विधायकों का, एमपी का अलग है, ठीक है, अलग अलग होता है। कैसे निकाला जाता है विधायक का मत मूल्य? राज्य की जितनी जनसंख्या है उसमें जितने भी निर्वाचित एमएलए हैं, जो विधानसभा के जितने भी एमएलए हैं, उनसे भाग देते हैं और गुणा करते हैं एक बटे एक हजार से, क्योंकि आपकी कैलकुलेशन छोटी हो जाए ताकि, ठीक है जी। वही सांसद का देखते हैं, मेंबर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का कैसे निकाला जाता है मत मूल्य, कैसे निकाला जाता है? दोनों सदनों के मत मूल्य समान। देखो इसमें क्या होता है, सांसद के दोनों सदनों के मत मूल्य बराबर होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा के, मैंने बताया था। ये कैसे निकालते हैं, देश के एमएलए के मत मूल्य, जितना भी देश के एमएलए जो है, मैंने बताया था विधायक जो है, उनका मत मूल्य बटे कुल एमपी, लोकसभा और राज्यसभा दोनों को मिलाकर बटे कुल एमपी, इस प्रकार से क्या है, ये मत मूल्य निकाला जाता है। ये क्वेश्चन एक बार फॉर्मूला भी इसमें पूछ लिया गया है, ध्यान रखना, एक बार फॉर्मूला पूछ लिया गया है। अब देखते हैं निर्वाचन प्रणाली, राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रणाली कैसे होती है। देखो राष्ट्रपति निर्वाचन प्रणाली होती है एकल संक्रमणीय पद्धति, या फिर जैसे बोलते हैं गुप्त मतदान। एकल संक्रमणीय पद्धति में क्या होता है, एक मतदाता जो है सभी विकल्पों का प्रयोग करता है, जैसे ए बी सी डी, मतलब चार कैंडिडेट है, मान के चलो चार कैंडिडेट है, किसी के पसंद का नंबर एक पे ये है तो सब एक पे ऐसे लिखेगा, दो पे ये है तो दो पैसे लिखेगा, तीन पे ये है तीन पैसे लिखेगा, और चार पे ये है तो चार पैसे लिखेगा। मतलब उसने चारों विकल्पों का यूज करना होगा, उसे कहते हैं एकल संक्रमणीय, ठीक है, पद्धति, ठीक है भाई। अच्छा, राष्ट्रपति से संबंधित जो चुनाव से संबंधित जो विवाद है वो सीधा कहाँ, इसका निपटारा कौन करेगा भाई, उसका निपटारा करेगा सुप्रीम कोर्ट सीधा। ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित जो विवाद है उसका निपटारा कौन करता है, सुप्रीम कोर्ट करता है सीधे, ठीक है। अब योग्यता की बात कर लेते हैं। योग्यता देखो, योग्यता क्या क्या होनी चाहिए। योग्यता राष्ट्रपति जो है, जो राष्ट्रपति का जो सदस्य है, उम्मीदवार है, वो भारत का नागरिक होना चाहिए, एज पैंतीस साल हो, लोकसभा सदस्य का बनने की, लोकसभा के सदस्य बनने की उसके जो अर्हता होनी चाहिए या योग्यता होनी चाहिए। जमानत राशि पंद्रह हज़ार है, जो यदि एक बटे छह सद, एक बटे छह से यदि कम उसे वोट मिलेंगी तो ये आपकी जमानत राशि जब्त हो जाती है। पचास प्रस्तावक होना चाहिए और पचास अनुमोदक होना चाहिए उसके लिए। भाई उम्मीदवारी के लिए पचास प्रस्तावक और पचास अनुमोदक होने आवश्यक हैं। अब आगे बात कर लेते हैं, देखो। एक प्रक्रिया महाभियोग, राष्ट्रपति पर सुना होगा महाभियोग, जो कि अनुच्छेद इकसठ के तहत आती है, ठीक है। उसकी सूचना जो है राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले दी जाती है और इसका जो आधार है केवल संविधान का उल्लंघन होता है। राष्ट्रपति पर महाभियोग केवल संविधान के उल्लंघन करने पर ही चलाया जा सकता है। ये एक बार क्वेश्चन पूछा गया है कि महाभियोग किस प्रकार की जो प्रक्रिया है अर्धन्यायिक है। कैसी प्रक्रिया भैया? अर्धन्यायिक प्रक्रिया है। किसी भी सदन में इसे जो है महाभियोग किसी भी सदन में लाया जा सकता है। आप लोकसभा में भी ला सकते हैं या फिर राज्यसभा में भी आप ला सकते हैं, ठीक है जी। लेकिन बहुमत कितना होना चाहिए? एक बटे चार बहुमत होना चाहिए, यानी पच्चीस परसेंट सदस्यों का बहुमत होना चाहिए, मतलब राज्य होना चाहिए। और प्रस्ताव पास करने के लिए कितना होना चाहिए बहुमत? दो तिहाई बहुमत होना चाहिए। कितना होना चाहिए भाई बहुमत? देखो लाने के लिए, पेश करने के लिए एक बटे चार होना चाहिए और पास करने के लिए दो तिहाई बहुमत होना आवश्यक है भाई, ठीक है जी। देखो अब आगे देखते हैं, आगे देखो, आगे आ जाती है शक्तियाँ। राष्ट्रपति की सात प्रकार की शक्तियाँ होती हैं, जिनमें सबसे पहले होती है आपकी, सबसे पहले होती है कार्यपालिका शक्ति, यानी कार्यकारी शक्ति। कार्यकारी शक्ति जो है, जैसे कि सभी प्रशासनिक कार्य जो है उनके नाम से होते हैं, जितने भी प्रशासनिक कार्य होते हैं वो राष्ट्रपति के नाम से होंगे। जितनी भी नियुक्ति होती है सभी राजपत्रित अधिकारी की होती है, जितने भी गजेटेड ऑफिसर की नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति के द्वारा ही होती है। प्रधानमंत्री और मंत्री हैं उनको भी कौन दिलाता है शपथ, को नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। महान्यायवादी है, सीएजी है, कॉम्प्ट्रोलर ऑडिटर जनरल है, चुनाव आयुक्त है, यूपीएससी का अध्यक्ष है, उच्चायुक्त है, राज्यपाल है, न्यायाधीश है, एससी सॉरी एससी और एसटी आयोग का जो अध्यक्ष है, राजदूत है और सदस्य है, अंतर्राज्य परिषद के सदस्य हैं। एसटी क्षेत्र होने की घोषणा भी राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है कि यह क्षेत्र एसटी क्षेत्र घोषित किया जाता है। इसका ये भी काम किसका रहता है, ये पावर किसकी रहती है? राष्ट्रपति की कार्यकारी यानी कार्यपालिका शक्ति होती है, कार्यकारी शक्ति होती है। देखो जो राज्य का महाधिवक्ता होता है उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता, ध्यान रखना, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। जो राज्य का महाधिवक्ता होता है उसकी राष्ट्रपति, उसकी जो उसकी नियुक्ति जो है राष्ट्रपति के द्वारा नहीं होती है, ठीक है भाई। आगे देख लेते हैं, आगे बात करते हैं दो नंबर पर आती है विधायी शक्तियाँ। कौन सी? कार्यपालिका कार्यकारी शक्ति देख ली, अगली है विधायी शक्तियाँ। विधायी शक्तियों के तहत देखो आर्टिकल पिचासी के तहत राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है, आपने सुना होगा, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि राष्ट्रपति लोकसभा को अनुच्छेद कितने के तहत भंग कर सकता है, अनुच्छेद पिचासी के तहत। विधायी शक्ति के द्वारा ही के तहत ही आर्टिकल 108 के तहत संयुक्त बैठक बुलाता है राष्ट्रपति, ठीक है। बुलाता कौन है? राष्ट्रपति, लेकिन उसकी अध्यक्षता कौन करता है भाई? लोकसभा का अध्यक्ष करता है, ठीक है। ये संयुक्त बैठक किस पर बुलाई जाती है? साधारण विधेयक पर, केवल साधारण विधेयक पर यह संयुक्त बैठक बुलाई जा सकती है।
विधायी शक्तियों के तहत ही राष्ट्रपति मनोनीत करता है। राज्यसभा में बारह सदस्य, आपको पता है, बारह सदस्य कौन कौन से? कला, विज्ञान, साहित्य और समाज सेवा, इन क्षेत्रों से जो है, जैसे सचिन तेंदुलकर की नियुक्ति इसी के तहत हुई थी। लोकसभा में पहले दो सदस्य नियुक्त करता था, लेकिन ये संविधान में संशोधन करने के बाद ये खत्म कर दिया गया था कि दो सदस्य एंग्लो इंडियन नियुक्त के लिए जाएँगे, ठीक है। कमेंट करके बताओ कितने बार संविधान संशोधन था वो, कितने बार संविधान संशोधन था जिसके तहत एंग्लो इंडियन की नियुक्ति को मनोनीत करने की शक्ति को समाप्त किया गया था, ठीक है जी। उसके बाद देखो अनुच्छेद 123 के तहत, अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। अध्यादेश जारी कब करेगा? सत्रावसान के समय, जिस समय पर सत्र नहीं चल रहा होगा उस समय पर अध्यादेश जारी कर सकता है। और एक विषय पर केवल दो बार ये जारी हो सकता है, एक विषय पर दो बार जारी हो सकता है और जो अध्यादेश है उसे कभी भी वापस ले सकता है राष्ट्रपति, ठीक है जी। वैसे समाप्त कब होगा? समाप्त होगा जब अगला सत्र आयोजित होता होगा, उसके छह सप्ताह के बाद ये समाप्त हो जाएगा, ठीक है। और इसकी अवधि कितनी होती है? अवधि कितनी होती है अध्यादेश की? छह महीने होती है। कितनी होती है भाई? छह महीने होती है। और विधायी शक्ति के तहत और क्या शक्ति होती है? यह किसी भी धन विधेयक को पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है, वापस सदन में भेज सकता है कि इस पर दोबारा से पुनर्विचार किया जाए, ठीक है जी। और उसके बाद देखो ये जो है संसद में तीन प्रकार की रिपोर्ट जो है वो पेश करता है। कौन कौन सी? एक सीएजी की रिपोर्ट है, एक वित्त आयोग की रिपोर्ट है और एक एससी एसटी आयोग की रिपोर्ट है। ये तीन रिपोर्ट ये पेश करता है किसमें? संसद में। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सी रिपोर्ट जो है राष्ट्रपति पेश नहीं करता है, तो इन तीन प्रकार की रिपोर्ट पेश करता है। ये जो है आकस्मिक निधि का जो संरक्षक होता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रपति किस प्रकार की निधि का संरक्षक होता है, ठीक है। आकस्मिक निधि का होता है जिसमें क्या होता है, अप्रत्याशित खर्च हेतु धन दे सकता है। कोई ऐसा खर्चा आ गया अप्रत्याशित, ठीक है, तो उसके लिए धन यहाँ से दिया जाता है आकस्मिक निधि से। उसके बाद देखो भाषण कब कब देता है? जो पहला सत्र अधिवेशन है, सत्र का जो पहला अधिवेशन है उसका भाषण देगा। और जब नई सरकार चुनी जाएगी उसका जो पहला सत्र होगा उसमें ये भाषण देगा, उसमें ये क्या है, भाषण देगा, ठीक है भाई। दो जगह दो बार ये भाषण देता है सदन में, ठीक है भाई। अगला देखते हैं, देखो अगली बात आ जाती है आपकी वित्तीय शक्तियों की। राष्ट्रपति की नंबर तीन पर आती है वित्तीय शक्ति। वित्तीय शक्ति कौन कौन सी होती है? धन विधेयक। धन विधेयक सबसे पहले राष्ट्रपति के पास आएगा, राष्ट्रपति ही धन विधेयक की अनुमति देगा। पेश करने से पहले राष्ट्रपति के द्वारा ही अनुमति दी जाती दी जाती है। आर्टिकल 110 में धन विधेयक को रखा गया है, ठीक है। बजट पेश, संसद के समक्ष जो बजट पेश होता है आर्टिकल 112 के तहत, जो वार्षिक वित्तीय विवरण के नाम से इसका संविधान में उल्लेख है, तो कौन राष्ट्रपति राष्ट्रपति की अनुमति से ही होता है या राष्ट्रपति की अनुमति से ही जो आपका वित्त वित्त मंत्री करता है, ठीक है जी। अनुदान की मांग की सिफारिश राष्ट्रपति से ही की जाती है कि अनुदान इसके लिए दिया जाए, ठीक है जी। गठन करता है वित्त आयोग का, वित्त आयोग का गठन राष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाता है आर्टिकल 280 के तहत प्रत्येक पांच साल में, प्रत्येक पांच साल में वित्त आयोग का गठन करता है राष्ट्रपति, ठीक है। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। ये पूछा जाता है कि वित्त आयोग का जो कार्यकाल कितना होता है, पांच साल होता है। वित्त आयोग पांच साल के लिए नियुक्त किया जाता है, ठीक है जी।
और उसके बाद चार नंबर पर आती है न्यायिक शक्ति। न्यायिक शक्ति में क्या है भैया? अनुच्छेद बहत्तर के तहत, अनुच्छेद बहत्तर के तहत क्षमादान दे सकता है, ठीक है जी। ये क्षमादान के लिए केवल एक प्रकार अपील की जा सकती है, एक बार अपील की जा सकती है, केवल एक बार ही अपील की जा सकती है, ठीक है। ये सैन्य मामलों में भी क्षमादान दे सकता है राष्ट्रपति, ठीक है जी। आर्टिकल 143, 143 आप समझ रहे होंगे, ठीक है। 143 के तहत यानी 143 के तहत सुप्रीम कोर्ट से सलाह मांग सकता है, लेकिन इस सलाह को मानने के लिए बाध्य नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की किसी भी सलाह को मानने के लिए बाध्य नहीं है, किसी भी कानून पर सलाह मान सक, मान सकता है, ठीक है, लेकिन किसी भी सलाह को मानने के लिए बाध्य नहीं है। और देखो शक्ति में ही जो क्षमादान है, आर्टिकल बहत्तर जो है क्षमादान है, ये चार प्रकार की शक्ति इसके राष्ट्रपति के पास होती है। जैसे लघुकरण है, आ, सजा को कम करना है, परिविलंबन है, मृत्युदंड का निलंबन करना है, कोई और सजा दे देंगे, स्थगीकरण है, स्थगितीकरण है, जो दंड कम करके विशेष कारण से, यदि जैसे कोई महिला गर्भवती है तो उसे ये दंड नहीं दिया जाएगा, मृत्युदंड का दंड नहीं दिया जाएगा, या फिर आ, उस समय पर आ, क्या है, गर्भवती है तो आगे के लिए जो है, आगे के लिए जो स्थगित कर दी जाएगी उसकी सजा जो है, ठीक है जी। एक है परिहार, परिहार है, इसमें क्या है, अथे, इसमें क्या है, अवधि कम कर सकता है, यानी प्रकृति में परिवर्तन नहीं कर सकता, लेकिन क्या है, अवधि को कम कर सकता है परिहार के तहत, ठीक है। ये चार प्रकार की शक्तियां क्षमादान के तहत आती हैं, ठीक है, न्यायिक शक्ति के तहत आती हैं। उसके बाद पांच नंबर पर आता है कूटनीतिक शक्ति। देखो कूटनीतिक शक्ति जैसे जो भी अंतरराष्ट्रीय संधि या समझौते हैं वो राष्ट्रपति के नाम से किए जाते हैं। जितने भी अंतरराष्ट्रीय संधि हैं और अंतरराष्ट्रीय समझौते हैं वो प्रधानमंत्री वैसे करते हैं, लेकिन राष्ट्रपति के नाम से ही करते हैं। विश्व में, विश्व के मंचों पर भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं, राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। और विदेशों के लिए संसदीय प्रतिनिधि, प्रतिनिधि जो मंडल होता है उसका जो नामांकन जो राष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाता है, उनका नामांकन राष्ट्रपति के द्वारा ही किया जाता है, ठीक है जी। दूसरे देशों से युद्ध की घोषणा और युद्ध की समाप्ति जो है वो भी राष्ट्रपति के द्वारा ही की, जा, की जाती है। देखो राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। आई समझ में। छह नंबर पर आती है सैन्य शक्ति। सैन्य शक्ति के तहत देखो क्या, सैन्य, सैन्य बलों के सर्वोच्च सेनापति कौन होते हैं, राष्ट्रपति होते हैं। और तीनों सेनाओं का जो प्रमुख है उनकी नियुक्ति भी कौन करता है भाई, उनकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तीनों बलों का सैन्य प्रमुख राष्ट्रपति होता है और उनकी जो प्रमुख होते हैं उनकी नियुक्ति भी कौन करता है भाई, राष्ट्रपति करता है, ठीक है जी। अगला देख लो, सात नंबर पर आती है आपातकालीन शक्ति। कौन सी भैया, आपातकालीन शक्ति। इनके बारे में विस्तार से तो आगे पढ़ेंगे, ठीक है, लेकिन यहाँ पर सूक्ष्म रूप से देख लेते हैं। आपातकालीन शक्ति की घोषणा मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ये तीन प्रकार की आपातकालीन शक्ति इसके तहत आती है। एक सबसे पहले राष्ट्रीय आपातकाल आता है जो कि आर्टिकल तीन सौ बावन में आता है, वही राष्ट्रपति शासन आता है तीन सौ छप्पन में आता है, ठीक है, और तीन सौ पैंसठ में भी इसे रखा गया है, ठीक है। वो आगे हम पढ़ेंगे जब आपातकाल पढ़ेंगे दोनों को विस्तार से। नंबर तीन पर आता है वित्तीय आपातकाल। देखो राष्ट्रपति शासन जो है, राष्ट्रपति शासन सबसे पहली बार प्रयोग हुआ था पंजाब राज्य में, ठीक है, पंजाब राज्य में सबसे पहली बार प्रयोग हुआ था। वही वित्तीय शक्ति है वो 360 के तहत आती है, लेकिन भारत में आज तक जो है वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है, ठीक है, अभी तक कोई भी कितनी एक भी बार प्रयोग इसका नहीं किया गया है, ठीक है जी। आगे देख लेते हैं आगे और क्या है इसकी शक्ति। सदन में कार्यवाही राष्ट्रपति के नाम से होती है, ध्यान रखना। उसके बाद देखो संयुक्त बैठक से बात कर लेते हैं। संयुक्त बैठक अब तक तीन बार आयोजित हो चुकी है, ठीक है जी। 1960 में जो दहेज प्रतिषेध अधिनियम पर, 1977 में बैंक सेवा आयोग पर और 2002 में टाडा पर, ठीक है जी, आतंकवाद निवारण जो कानून था इस पर हो चुकी है तीन बार संयुक्त बैठक की संयुक्त बैठक का अब तक तीन बार आयोजन हो चुका है। उसके बाद देख लेते हैं राष्ट्रपति के बारे में वीटो पावर होती है। कौन सी पावर होती है? एक होती है इससे अलग वीटो पावर, अनुच्छेद 111 में आती है, ठीक है ना। इसका कारण क्या है? संसद के जल्दबाजी में जो कानून बनाए हैं उनको रोकना, इसका जो कारण होता है, उद्देश्य होता है, या असंवैधानिक विधानों को रोकना, ठीक है जी। इसका वीटो पावर का उद्देश्य होता है। वीटो देखो चार प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है वीटो? चार प्रकार की होती है। नंबर एक होती है अत्यंतिक वीटो। अत्यंतिक वीटो में इसमें क्या है? पारित जो विधेयक पर राय सुरक्षित रखना, जो पारित विधेयक है उस पर अपनी राय सुरक्षित करके रखना, या गैर सरकारी सदस्यों के विधेयक के संबंध में, या कोई विधेयक है गैर सरकारी सदस्यों से संबंधित हो, ठीक है जी, मतलब जो सदन का हिस्सा ना हो, या फिर सरकारी विधेयकों, सरकारी विधेयकों मंत्री परिषद ने त्यागपत्र दे दिया हो, जब मंत्री परिषद ने त्यागपत्र दे दिया हो या सरकारी विधेयकों ने त्यागपत्र दे दिया हो, जैसे कि उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, ठीक है जी, आर वेंकटरमन के समय पर, ठीक है जी। दूसरे नंबर पर होती है निलंबनकारी वीटो होती है। इसमें क्या है? विधेयक को पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं। विधेयक को क्या भैया? विधेयक को इसमें पुनर्विचार के लिए भेजा जा सकता है, वापस भेजा जा सकता है। और पुनः जब अगर पुनः आ गया बिना संशोधन के, वो विधेयक ऐसा ही आ गया, तो वो राष्ट्रपति की बाध्यता हो जाती है कि उसे क्या है, स्वीकार करे। नंबर तीन पर होती है कौन सी? पॉकेट वीटो होती है, जिसे विधेयक जो है लंबित होते हैं, जो भी विधेयक लंबित होते हैं अनिश्चित काल के लिए, मतलब राष्ट्रपति पॉकेट मतलब जेब में डाल लेता है और भूल जाता है कि कोई भी विधेयक मेरे पास आया है, ठीक है जी। जैसे कि उन्नीस सौ छियासी में ज्ञानी जैल सिंह ने इसका प्रयोग किया था पॉकेट वीटो का, डाक अधिनियम पर। किस पर किया था भैया? डाक अधिनियम पर इसका प्रयोग किया गया था, ठीक है जी। आगे देख लेते हैं, राज्य विधायिका पर वीटो स्वीकृति दे सकता है, सुरक्षित भी रख सकता है, पुनर्विचार के हेतु राज्य विधायिका को लौटा सकता है, साधारण विधेयक जैसे कि, ठीक है जी। अच्छा, विचाराधीन समय सीमा नहीं होती, जो राज्य विधायिका पर जो वीटो पावर लागू करने पर कोई भी समय सीमा नहीं होती है। बिना संशोधन के पुनः पारित होने पर भी राष्ट्रपति बाध्यकारी नहीं है। राज्य विधायिका के संबंध में देखो, लोग यहाँ पर आपके संसद के संबंध में बाध्यकारी है दोबारा कर पुनर्विचार होने पर, लेकिन यहाँ पर पुनर्विचार होने पर भी बाध्यकारी नहीं है राज्य विधायिका पर वीटो के संबंध में, ठीक है जी। ये अंतर होता है दोनों में। एक होता है विवेक स्वतंत्र, राष्ट्रपति विवेक स्वतंत्र होता है, मंत्रिमंडल विघटन कर सकता है विश्वासमत सिद्ध न होने पर। यदि कोई भी विश्वासमत सिद्ध नहीं हो कर पाता तो मंत्रिमंडल का विघटन कर सकता है अपने विवेक के अनुसार राष्ट्रपति। लोकसभा का विघटन कर सकता है बहुमत होने पर, यदि लोकसभा में कोई पार्टी जो है, सरकार जो है विघटन अपना बहुमत खो देती है तो लोकसभा का भी विघटन कर देता है राष्ट्रपति। ये उसके स्वतंत्र विवेक स्वतंत्र पर आधारित होता है, वो कर भी सकता है या नहीं भी कर सकता। उसके बाद देख लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य राष्ट्रपति के बारे में। देखो, पहले राष्ट्रपति कौन थे? भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। इनकी बुक है कौन सी? इंडिया डिवाइडेड। कौन सी बुक है इनकी? इंडिया डिवाइडेड। इनका निर्वाचन जो है संविधान सभा के द्वारा किया गया था, ठीक है जी। सर्वाधिक समय तक राष्ट्रपति रहे, कितने वर्ष तक रहे ये आपको बताना है, कितने वर्ष तक राष्ट्रपति रहे आपको बताना है। वहीं सबसे युवा राष्ट्रपति की बात आती है तो नीलम संजीव रेड्डी है। ये ऐसे भी राष्ट्रपति जो निर्विरोध चुने गए थे, ठीक है जी। और ये ऐसे भी राष्ट्रपति जो पहले लोकसभा के अध्यक्ष थे, इनसे नीलम संजीव रेड्डी से क्वेश्चन पूछा जाता है। वही वृद्ध, सबसे वृद्ध राष्ट्रपति की बात करें तो आर वेंकटरमन जो राष्ट्रपति थे, वो पहले उपराष्ट्रपति भी थे, पहले उपराष्ट्रपति भी थे। इनकी बुक है my presidential year, my presidential year इनकी बुक है किसकी? आर वेंकट रमन की। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है जी। यदि सर्वाधिक समय तक बात करें राजेंद्र प्रसाद थे। यदि सर्वाधिक बार चुनाव की बात करें, सर्वाधिक बार चुनाव किसने लड़ा था? ये थे चौधरी हरिराम। चौधरी हरिराम ने पांच बार चुनाव लड़ा था उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर, लेकिन कभी भी इन्हें जीत हासिल नहीं हो सके, ठीक है जी। यदि अब बात करते हैं, हाँ जी, अब बात करते हैं प्रथम प्रथम दलित राष्ट्रपति की बात करते हैं, तो पहले जो दलित राष्ट्रपति थे के आर नारायण थे। कौन थे? के आर नारायण थे। ये पूर्व में ये भी उपराष्ट्रपति थे। यदि कार्यवाहक पहले राष्ट्रपति की बात करें कौन थे? एम हिदायतुल्लाह थे। कौन थे? एम हिदायतुल्लाह थे। यदि पहले आदिवासी यानी एसटी कम्युनिटी की बात करें पहले राष्ट्रपति, तो वर्तमान में जो है द्रौपदी मुर्मू है, वो पहली आदिवासी राष्ट्रपति है। यदि पहली महिला राष्ट्रपति की बात करें तो कौन है? प्रतिभा देवी सिंह पाटिल है, ठीक है जी। यदि ऐसे राष्ट्रपति की बात करें जिन्होंने पनडुब्बी में यात्रा की थी तो कौन थे? एपीजे अब्दुल कलाम, जिसे मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है, जिन्हें मिसाइल मैन के नाम से भी भैया जाना जाता है, ठीक है। अब और, और अन्य देख लेते हैं, अन्य पॉइंट देख लेते हैं। ऐसे राष्ट्रपति जिनकी मृत्यु जो है पद पर रहते हुए हुई, एक है दोनों मुस्लिम है, एक जाकिर हुसैन, ठीक है जी, ये अल्पकालीन राष्ट्रपति भी रहे, सबसे कम समय तक राष्ट्रपति रहे कौन? जाकिर हुसैन। क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे अल्पकालीन राष्ट्रपति कौन थे? जाकिर हुसैन, ठीक है जी। दूसरे कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद। ये जो है आपातकाल पर हस्ताक्षर करने वाले राष्ट्रपति थे कौन? फखरुद्दीन अली अहमद। ये दोनों जो है, इन दोनों की मृत्यु जो पद पर रहते हुए हुई। यदि कार्यवाहक राष्ट्रपति की बात करें तो सबसे पहले एम हिदायतुल्लाह थे, एक थे बसप्पा दनप्पा जत्ती, बीडी जत्ती जिन्हें कहा जाता है, वो भी रहे, ठीक है। एक थे वीवी गिरी। वीवी गिरी जो है राष्ट्रपति बनने से पहले जो है कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे हैं, कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे हैं राष्ट्रपति बनने से पहले। वीवी गिरी ऐसे राष्ट्रपति थे जो राष्ट्रपति बनने से पहले जिन्हें भारत रत्न मिला है, राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न मिला है। सबसे पहले देखते हैं पहले गैर कांग्रेसी राष्ट्रपति कौन थे? वीवी गिरी थे। स्वतंत्र प्रत्याशी थे कौन थे? वीवी गिरी थे, ठीक है जी। और द्वितीय चक्र की गणना किसके लिए हुई? वो भी वीवी गिरी के लिए हुई। द्वितीय चक्र की गणना मतलब पहली बार मैंने बताया था ना, ए बी सी डी चारों जो ए बी सी डी जो चारों जो विकल्प है वो चुने होते हैं, तो, तो पहली गणना में दोनों समान रहे तो दोबारा करके मतलब किस किस की जो पसंद बी है दोबारा करना बी, तो उसमें वीवी गिरी जीते थे। किस कौन जीते थे? वीवी गिरी जीते थे। कोई बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है किस राष्ट्रपति के चुनाव में द्वितीय चक्कर की गणना हुई थी वीवी गिरी के समय, ठीक है जी। ऐसे राष्ट्रपति देख लेते हैं, क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि निम्न में से कौन से ऐसे राष्ट्रपति जो पूर्व में उपराष्ट्रपति भी रहे, ठीक है जी। कौन कौन से थे, ट्रिक देख लेते हैं। राधा गिरी नारायण शंकर वेंकट हुसैन जत्ती, राधा कृष्ण वीवी गिरी, के R Narayan, Shankar Dayal Sharma, R Venkat Raman, Zakir Hussain और बी डी जत्ती। ये क्या थे? पहले उपराष्ट्रपति भी रहे, लेकिन बाद में क्या है, राष्ट्रपति के पद ने मिला था, ठीक है जी, राष्ट्रपति के पद पर ये रहे हैं, ठीक है। ये हमारा कंप्लीट चैप्टर था राष्ट्रपति से संबंधित, कोई भी क्वेश्चन आपसे बाहर नहीं जाएगा इससे, ठीक है जी। यदि आप इस क्लास की पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसकी लिंक यूट्यूब चैनल के बायो में दे रखी है, Aim With Attri के नाम से, ठीक है जी, उस पर ही आपको पीडीएफ मिल जाएगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।